Hello dear students, English by Anuj Kumar YouTube channel में आप सबों का हार्दिक स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर भी ज़रूर करें। अब हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। आज हम लोग इस वीडियो में adjunct के बारे में सीखेंगे, जिसका अर्थ होता है सहायक। लेकिन यदि हिंदी के वाक्यों में एक साथ एक नाउन और एक प्रीपोजिशन आवे तो उसे एक adjunct कहा जाता है। सिंपल सा बात है, किसी भी हिंदी के वाक्य में एक नाउन के साथ एक प्रीपोजिशन आया हो, एक नाउन के साथ एक प्रीपोजिशन आया हो तो वह एक adjunct कहलाता है। जैसे रोहित अपने दोस्तों के साथ रांची जाता है। जाता है वर्ब हो गया। कौन जाता है? रोहित, सब्जेक्ट हो गया। कहाँ जाता है? रांची, ऑब्जेक्ट हो गया। अब है अपने दोस्तों के साथ, तो देखिए के साथ प्रीपोजिशन है और दोस्त क्या है? नाउन। तो एक नाउन और एक प्रीपोजिशन एक साथ आया है तब हम इसे बोलेंगे कि यह एक adjunct है। लेकिन अब समझना है, हिंदी के वाक्यों में adjunct की संख्या एक भी हो सकती है और एक से अधिक भी हो सकती है। यदि वाक्य में adjunct की संख्या मात्र एक हो, यदि वाक्य में adjunct की संख्या मात्र एक हो तो अंग्रेजी में अनुवाद करते समय ऑब्जेक्ट के तुरंत बाद उसे स्थान दिया जाता है। लेकिन यदि वाक्य में adjunct की संख्या एक से अधिक हो तो ऑब्जेक्ट के बाद दाएं से बाएं चलकर adjunct को ट्रांसलेट किया जाता है। जैसे रोहित अपने दोस्तों के साथ रांची जाता है, तो इस वाक्य में सिर्फ एक ही adjunct आ रहा है, जाता है वर्ब। कौन जाता है? रोहित, सब्जेक्ट। कहाँ जाता है? रांची, ऑब्जेक्ट। अपने दोस्तों के साथ, यह एक adjunct है। तो इस वाक्य में adjunct की संख्या केवल एक है, तो जब एक है तो ऑब्जेक्ट के बाद इसको स्थान देंगे। अंग्रेजी बनाएंगे तो क्या होगा? Rohit goes to Ranchi with his friends. लेकिन एक से अधिक हो तो हम दाएं से बाएं चलकर ट्रांसलेट करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस है, रोहित अपने दोस्तों के साथ बस से रांची जाता है। जाता है वर्ब हो गया। कौन जाता है? रोहित, सब्जेक्ट हो गया। कहाँ जाता है? रांची, ऑब्जेक्ट हो गया। अब देखिए एक नाउन यानी बस नाउन है, उससे प्रीपोजिशन, एक नाउन और एक प्रीपोजिशन एक साथ है तो हम बोलेंगे कि यह एक adjunct है।
अपने दोस्तों के साथ, दोस्तों नाउन है, के साथ प्रीपोजिशन है, तो इसको भी बोलेंगे कि ये भी adjunct है। तो इसमें adjunct की संख्या एक और एक दो हो गया। तो जब दो हो गया तो दाएँ से बाएँ चलेंगे ऑब्जेक्ट के बाद। तो अगर ट्रांसलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, Rohit goes to Ranchi, subject object हो गया। अब बस से, तो पहले बस से का अंग्रेजी करेंगे तो बाई बस। इसके बाद अपने दोस्तों के साथ, तो, तो यहाँ पर लिख देंगे विथ हिज फ्रेंड्स। याद रखना है कि जब भी adjunct को ट्रांसलेट करेंगे सबसे पहले प्रीपोजिशन को स्थान देंगे। तो इस तरह से बनाएँगे। नेक्स्ट है, वह समय पर विद्यालय जाता है, ही गोज टू स्कूल। अब है समय पर, पर प्रीपोजिशन समय नाउन, तो ऑन टाइम, ये भी adjunct के रूप में अनुवाद हो गया। नेक्स्ट है, मैं गणतंत्र दिवस के अवसर पर बच्चों के बीच चॉकलेट बांटता हूँ। अब देखिए, बांटता हूँ वर्ब हो गया, कौन बांटता हूँ, मैं। क्या बांटता हूँ, चॉकलेट, ऑब्जेक्ट हो गया। बच्चों के बीच, ये भी एक adjunct होगा, बच्चा नाउन हुआ, के बीच प्रीपोजिशन हो गया। गणतंत्र दिवस के अवसर पर, गणतंत्र दिवस नाउन के अवसर पर प्रीपोजिशन, तो ये भी एक adjunct हो गया। अर्थात इसमें adjunct की संख्या दो हो गया। तो दाएँ से बाएँ चल के अनुवाद करेंगे। I distribute chocolates among children on the occasion of Republic Day. तो इस तरह से हम adjunct को फाइंड आउट करेंगे और ट्रांसलेट करेंगे। लेकिन दोस्तों, ऐसे बड़े से बड़ा वाक्यों को बगैर adjunct खोजे भी आप हिंदी से अंग्रेजी तथा अंग्रेजी से हिंदी में ट्रांसलेट कर सकते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सबसे पहले अंग्रेजी में ट्रांसलेट करते समय सब्जेक्ट, इसके बाद वर्ब और इसके बाद ऑब्जेक्ट और इसके बाद अन्य शब्दों को लाया जाता है। तो यहाँ पर भी इसी तरह से आपको करना है, लेकिन सबसे पहले क्या करना है कि इसमें देखना है कि कौन-कौन से प्रीपोजिशन आए हैं। तो देखिए, के साथ प्रीपोजिशन आया है, के नीचे प्रीपोजिशन आया है, में प्रीपोजिशन आया है। तो जिसमें प्रीपोजिशन आया है उसको अंग्रेजी में ट्रांसलेट करते समय ऑब्जेक्ट के बाद दाएँ से बाएँ चलकर अनुवाद कर दीजिए। अर्थात पहले सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट को लिख लीजिए और दाएँ से बाएँ चलकर ट्रांसलेट कर दीजिए। जैसे सबसे पहले हम सब्जेक्ट लाएँगे तो क्या हो जाएगा, एक शेर, तो a lion past continuous tense का है, सो रहा था तो वाज स्लीपिंग। अब इसके बाद कौन सो रहा था, कहाँ सो रहा था पता नहीं चल रहा है इसमें कोई ऑब्जेक्ट के रूप में। तो जब अगर ऑब्जेक्ट नहीं आया है तो जो चीज़ जिसमें प्रीपोजिशन लगा है उसको दाएँ से बाएँ चलेंगे। तो देखिए, तो अपने बच्चों के साथ एक नंबर में ही आ रहा है, फिर दूसरा का नंबर में के नीचे वाला आ रहा है एक पेड़ के नीचे, तीसरा का नंबर में आ रहा है घने जंगल में। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, बच्चों के साथ सबसे पहले प्रीपोजिशन का स्थान देंगे तो विथ हिज चिल्ड्रेन, एक पेड़ के नीचे तो अंडर अ ट्री, घने जंगल में इन द डेंस फॉरेस्ट। तो इस तरह से हम हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद करेंगे। अब हम अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद करने सीखेंगे। अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद करने के लिए सबसे पहले उस वाक्य में आप वर्ब को देख लीजिए। इसमें वर्ब क्या है, तो वाज जो हेल्पिंग वर्ब है और स्लीपिंग मेन वर्ब है। अब वर्ब के पहले जो भी आया हो उसको आप ए बी या वन टू थ्री कुछ भी नंबर दे दीजिए, जैसे एक नंबर दे दिए। इसके बाद आप सबसे इसके बाद आप वाक्य के अंत में आ जाइए। अब वाक्य के अंत में क्या आया है, इन द डेंस फॉरेस्ट, एक साथ रखेंगे तो यह हो गया दो नंबर। लेकिन जो प्रीपोजिशन है इस प्रीपोजिशन का स्थान नंबर हम अलग करेंगे, इन तीन नंबर। अब इसके बाद हो गया ए ट्री, ये चार नंबर हो गया। अंडर प्रीपोजिशन है, इसको पाँच नंबर बोलेंगे। इसके बाद हो गया हिज चिल्ड्रेन, छः नंबर बोलेंगे। विद सात नंबर बोलेंगे। अब यहाँ पर वर्ब का कोई नंबरिंग नहीं करना है। जब इस अब क्या करिए आप, जब इस तरह से हम नंबरिंग दे दिए, अब इसका आप हिंदी लिख के देखिए। देखिए एक नंबर में क्या है, एक शेर लिख दिए। इसके बाद सबसे लास्ट में आइए डेंस फॉरेस्ट, तो घने जंगल में, तो इन, इसके बाद इन हो गया। इसके बाद अ ट्री, एक पेड़, अंडर के नीचे। इसके बाद विथ हिज चिल्ड्रेन है, तो अब यहाँ पर देखिए अपने बच्चों, हिज चिल्ड्रेन अपने बच्चों। अब इसके बाद सातवां नंबर में विद है, तो के साथ सो रहा था। तो इस तरह से हम अंग्रेजी से हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे। दोस्तों आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.